जौनपुर के जलालपुर थानाक्षेत्र अंतरगत मकरा चौराहे पर कार से रौंद कर हत्या करने के मामले में सुभास्पा प्रमुक ओम प्रकाश राजभर पीडित परिवार से मिलने पहुँचे. पीडित परिवार से मुलाकात के बाद मीडिया से. बातचीत करते हुए ओम प्रकाश राजभर ने बताया कि पुलीस और पीडित परिवार को आमने सामने बैठ कर बातचीत की गई. पुलीस ने इस मामले में संबंधित धाराओं में मुकदमा पंजिकरित कर लिया है. जो धा तो पीडित परिजन पुलीस की कारवाई से संतुष्ट दिखे. जिसे से संतुष्ट दूश्ट दूश्ट। नहीं कि अपके निया नहीं कि करिवार शे हमने मिला घटना करम की या भी रही जुट है जानकारी जो भी उसकी जानकारी पहले समनों को थी उन्होंने भी बताया और आपके सामने जो यहां के जलालपूर के इस्वेक्टर हैं उनको भी बैठा करके फरिवार के लोगों को बैठा करके दोनों लोगों से हमने ताकि उनको भी लगे कि हमारे साथ क्या करवाई हुई और अदुखत घटना है अब उस घटना के बाद तो भाई कानूनी दाएरे में एफ आई यार हुआ जो धाराएं लगनी चाहिए वो धाराएं लगी और जिन लोगों ने इस तरह की घटना की उनको पुलिस ने गिरफतार कर लिया और गिरफतार करके अब उनको जेल भेजने की कवायत तो इस घटना से जो गाउं के भी लोग हैं परिवार से भी पूछा गया हो गाउं के भी लोगों से हमने पूछा कि भाई पूलिस की कारवाई से आप लोग संतुष्ट हैं तो लोगों ने कहा हम लोग संतुष्ट हैं आगे किसी प्रकार की कोई दिक्कत हो तो आप इंस्पे कानून की बात नहम करें तो कानून के दाइरे में घटना के बाद फाइयार अगर यह नवी हो तब बीपक्ष कहे यह यार के बाद गिरवतारी नवी हो तब बीपक्ष कहे तो जो सरकार का का काम है पुलिस का काम है वो तो काम हो गया है